संसद की वित्तीय समितियाँ। एक, प्राक्कलन समिति। इस समिति में लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं। इसमें राज्यसभा के सदस्यों को शामिल नहीं किया जाता है। समिति के सदस्यों का चुनाव प्रत्येक वर्ष आनुपातिक प्रतिनिधित्व के अनुसार एकल संक्रमणीय मत के माध्यम से किया जाता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल एक वर्ष का होता है। ये समिति खर्च, सरकारी खर्च में कैसे कमी लाई जाए, संगठन में कैसे कुशलता लाई जाए तथा प्रशासन में कैसे सुधार किए जाए आदि विषयों पर रिपोर्ट देती है। प्राक्कलन समिति के प्रतिवेदन पर सदन में बहस नहीं होती है, परंतु ये समिति अपना कार्य वर्ष भर करती है और अपना दृष्टिकोण सदन के समक्ष रखती है। दो, लोक लेखा समिति। प्राक्कलन समिति की जुड़वा बहन के रूप में ज्ञात इस समिति में 22 सदस्यीय होते हैं, जिसमें पंद्रह सदस्य लोकसभा द्वारा तथा सात सदस्य राज्यसभा द्वारा एक वर्ष के लिए निर्वाचित किए जाते हैं। उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी से स्थापित तथा प्रथा के अनुसार इस समिति के अध्यक्ष के रूप में विपक्ष के किसी सदस्य को नियुक्त किया जाता है। लोक लेखा समिति में राज्यसभा के सदस्यों से को सह सदस्य माना जाता है तथा उन्हें मत देने का अधिकार प्राप्त नहीं है। लोक लेखा समिति का मुख्य कार्य। एक, ये समिति भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक द्वारा किया गया लेखा परीक्षण संबंधी प्रतिवेदनों की जाँच करती है। दो, भारत सरकार के व्यय के लिए सदन द्वारा प्रदान की गई राशियों का विनियोग दर्शाने वाली लेखाओं की जाँच करना। तीन, संसद द्वारा प्रदान की गई धनराशि के अतिरिक्त धनराशि को व्यय किया गया हो तो समिति उन परिस्थितियों की जाँच करती है जिसके कारण अतिरिक्त व्यय करना पड़ा। चार, समिति राष्ट्रपति के वित्तीय मामलों के संचालन में अपव्यय, भ्रष्टाचार, अकुशलता में कमी के किसी प्रमाण को खोज सकती है। तीन, सरकारी उपक्रमों की समिति। इस समिति में 22 सदस्य होते हैं, जिनमें से 15 लोकसभा तथा 7 राज्यसभा द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। समिति का अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष द्वारा नामजद किया जाता है। इस समिति के निम्न कार्य हैं। एक, सरकारी उपक्रमों के प्रतिवेदनों और लेखाओं की ओर उन पर नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के प्रतिवेदनों की जाँच करना। दो, ऐसे विषयों की जाँच करना जो सदन या अध्यक्ष द्वारा निर्दिष्ट किए जाएँ। चार, कुछ अन्य प्रमुख समितियाँ। कार्य मंत्रणा समिति। लोकसभा की कार्य मंत्रणा समिति में अध्यक्ष सहित पंद्रह सदस्य होते हैं। लोकसभा का अध्यक्ष इसका पदेन अध्यक्ष होता है। राज्यसभा की कार्य मंत्रणा समिति में इसकी सभा का सभापति इसका पदेन सभापति होता है। गैर सरकारी सदस्यों के विधेयकों तथा संकल्पों संबंधी समिति। इसका गठन लोकसभा में किया जाता है। इस समिति में पंद्रह सदस्य होते हैं। लोकसभा का उपाध्यक्ष इस समिति का अध्यक्ष होता है।
पृष्ठ 226। नियम समिति। लोकसभा की नियम समिति में लोकसभा अध्यक्ष सहित पंद्रह सदस्य होते हैं, जबकि राज्यसभा की नियम समिति में सभापति एवं उपसभापति सहित सोलह सदस्य होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष एवं राज्यसभा के सभापति अपने अपने सदन की समितियों का पदेन अध्यक्ष होते हैं। पाँच, अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों का कल्याण संबंधी समिति। इसमें तीस सदस्य शामिल किए जाते हैं। इसमें बीस लोकसभा तथा दस राज्यसभा के सदस्य होते हैं। छह, ग्रंथालय समिति। इसमें नौ सदस्य होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष द्वारा मनोनीत छह लोकसभा सदस्य तथा राज्यसभा के सभापति द्वारा मनोनीत तीन सदस्य शामिल किए जाते हैं। इस समिति का गठन प्रत्येक वर्ष किया जाता है।